Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all.
Hello friends, आज का ये वीडियो एलपी TECHNICIAN और जेई की joining के रिगार्डिंग में बना रहा हूँ। अभी जो भी अपडेट आया है लेटेस्ट उसी के बारे में डिस्कस करूंगा। इसमें दो आपको नोटिस दिखाऊंगा, जिसमें एक आरपीएफ की joining और दूसरा जो है आपका आरआरबी चंडीगढ़ में जो जेई डीएमएस की joining है उसके बारे में। साथ ही मैं ये बोलूँगा कि मेरे एक दोस्त हैं, वो रेलवे एम्प्लॉय हैं और उनकी सीनियर डीपीओ इलाहाबाद से बात हुई है, तो उसका क्या कंक्लूजन आया, उन्होंने क्या क्या उनको अपडेट किया, क्योंकि वो एम्प्लॉय थे, उनको सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया गया, तो उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा कि क्या क्या अपडेट रहा और एलपी TECHNICIAN के लिए क्या है, क्या joining प्रोसेस और कब तक क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, उसके बारे में हम सब लोग देखेंगे। साथ ही उससे पहले ये बोलना चाहता हूँ कि आप लोग जितना भी जो ट्विटर कैंपेन कर रहे हैं, जो आप ट्विटर पे कैंपेन चला रहे हैं, उसको बिल्कुल ना रोकें। उसका सीधा सीधा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, रेलवे के बड़े अधिकारियों पे उसका प्रेशर भी बन रहा है और ये सारी चीज़ें धीरे धीरे हाईलाइट हो रही हैं। एनडीटीवी पर रवीश कुमार ने इसको पब्लिश ज़रूर किया, साथ में जी न्यूज़ पे भी आया ये, तो धीरे धीरे ये हाईलाइट होता जा रहा है। बहुत सारे न्यूज़पेपर पे आर्टिकल छपे, प्रेशर ज़रूर क्रिएट हो रहा है और रेलवे अभी सिर्फ Covid 19 के बारे में बोल बोल के और इसको टालता जा रहा है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आरपीएफ, जेई और अदर चीज़ों की ट्रेनिंग जैसे जैसे स्टार्ट होती जा रही है, रिज्यूम होती जा रही है, तो इलाहाबाद बोर्ड पे और अदर बोर्ड्स पे जिन्होंने एलपी TECHNICIAN की joining नहीं दी है उसका सीधा असर पड़ रहा है। और अभी जो लेटेस्ट मीटिंग हुआ था उसमें डिस्कस भी हुआ था, सबसे बड़ी problem जो बन के अभी सामने आ रही है वो Covid 19 ही है। सबसे बड़ा ये problem है कि अगर कोई लड़का पॉजिटिव हो जाता है Covid 19 से तो इसके रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, ये सबसे बड़ी समस्या है। तो इसके ऊपर देख के और वो जो भी आगे डिसाइड करते हैं, देखिए क्या फैसला होता है। बातचीत ज़रूर हुआ था मीटिंग में, डिस्कस ज़रूर हुआ था, लेकिन कोई इसका रिस्पॉन्स नहीं निकला, कोई रिजल्ट नहीं निकला। तो अभी भी आप लोगों पे कोई ऐसा फैसला भी नहीं लिया गया है कि कब से आप लोगों की ट्रेनिंग स्टार्ट होगी, कब से क्या प्रोसेस स्टार्ट होगा। ये ज़रा देखते हैं, ये आरपीएफ की joining का है। इसमें आपका जो ट्रेनिंग जो है वो दोबारा से स्टार्ट करने के लिए sub, subject resumption of training after lockdown. तो इसमें लॉकडाउन के बाद जो है 15 जून से दोबारा से training ECR Mokama Ghat, NCR Subedarganj, N E NER Gorakhpur, SRTG और आरपीएसएफ में दोबारा से जो है स्टार्ट करने के लिए 15 जून से ये किया जा रहा है। तो आरपीएफ में भी फिजिकल ट्रेनिंग होता है, फिजिकली अपीयर होना होता है। तो अब जैसे आरपीएफ का ट्रेनिंग स्टार्ट हो रहा है तो एएलपी का भी बहुत जल्दी ही पॉसिबिलिटी है कि स्टार्ट होना चाहिए। साथ में TECHNICIAN के जो छोटे कैटेगरी है जहाँ पे कम नंबर ऑफ वैकेंसीज थी, वहाँ की joining ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। आरआरबी रांची में joining हुआ है वेल्डर वगैरह का, और बाकी जगह भी प्रोसेस चल रहा है। साथ में ही जो ये जेई का है, आप देखिए जगधारी आरआरबी चंडी की तरफ से, चंडीगढ़ की तरफ से ये अपडेट है। All empanelled candidates selected for the post of DMS through RRB Chandigarh under DICM are advised to report this office latest by दस छः दो हज़ार बीस to senior personnel officer for appointment. तो ये जेई में भी जो कम संख्या वाले पोस्ट हैं, जो कम नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं जिसमें, वहाँ की joining भी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। आपका इलाहाबाद में भी ट्रैक मशीन का स्टार्ट हुआ, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक जून से लेके और आपका तीन जुलाई तक चलने वाला है। तो सारा प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है धीरे धीरे। एएलपी पे भी बातचीत ज़रूर चल रही है और सबसे बड़ी समस्या ये है कि ऑनलाइन ट्रेनिंग पॉसिबल है या नहीं है, इसके बारे में भी देखा जा रहा है कि ऑनलाइन ट्रेनिंग कराई जा सकती है, इनिशियल ट्रेनिंग ऑनलाइन हो सकती है या नहीं हो सकती है। वैसे मेरा जो मानना है कि उसका कुछ हिस्सा ऑनलाइन ज़रूर हो सकता है, लेकिन देखिए आगे क्या डिस्कस होता है इस पर। साथ में बोलूँगा आप लोग जितना भी जो ट्विटर कैंपेन कर रहे हैं उसको बिल्कुल भी रोकना नहीं है। ट्विटर कैंपेन अपना जारी रखें, जिससे क्या है पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, उनके ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है इस चीज़ का, वो लोग प्रेशर फील कर रहे हैं इस चीज़ का कि इन लोगों की अगर joining जल्दी से नहीं कराई गई तो ये बहुत बड़ा इशू धीरे धीरे बनता चला जाएगा। साथ में मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो भी TECHNICIAN वाले हैं उनकी तो joining जल्दी हो जाएगी, उनको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनका बहुत सारा डिफरेंट कैटेगरीज है और हर डिपार्टमेंट से अलग अलग लेटर dispatch होता है। इसके अलावा जेई में भी सेम प्रोसेस है, कैटेगरी ज़्यादा है, अलग अलग लेटर dispatch होता है, तो जेई का भी प्रोसेस बहुत तेज़ होगा जैसे ये सारा कुछ प्रॉपर तरीके से नॉर्मली स्टार्ट होता है। एएलपी के लिए थोड़ा सा problem है। एएलपी में भी जो मैं बोलूँगा जो एनसीआर मैकेनिकल वाले कैंडिडेट हैं उनको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उनका स्ट्रेंथ कम है और एनसीआर का जो है झांसी में ट्रेनिंग होता है, वहाँ की कैपेसिटी भी दो ढाई सौ की है, तो उनकी चार से पाँच छः महीने में दोनों तीनों बैच जो भी वो डिवाइड करेंगे दो तीन बैच में उनको बुला लिया जाएगा। तो एनसीआर मैकेनिकल वालों की जो ट्रेनिंग तो है बहुत जल्दी कंप्लीट हो जानी है। साथ में जो आपका एनआर मैकेनिकल है वहाँ पे जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, ट्रेनिंग सेंटर हैं, उसकी भी कैपेसिटी बहुत अच्छी है, तो उनका भी बहुत जल्दी हो जाएगा। जो भी चार पाँच बैच बनेंगे आठ से नौ महीने, सात से आठ महीने के अंदर उनकी भी ट्रेनिंग कंप्लीट कराने का पूरा वो होगा, मैक्सिमम बैच जा चुके होंगे। सबसे बड़ी problem जो है एनसीआर इलाहाबाद का जो एनसीआर का इलेक्ट्रिकल का पोर्शन है वहाँ पे सबसे बड़ी problem है। कानपुर में स्ट्रेंथ का भी problem है, साथ में ये भी है कि वो बैच बहुत कम कम का बुलाने का जो पहला शेड्यूल आया था आपने देखा ही था, दो ढाई साल का था। अगर वो खूब तेज़ भी करते हैं, पैंतालीस की जगह पे साठ सत्तर भी बुला लेते हैं, तभी भी आप लोगों का डेढ़ साल से ऊपर की ही ट्रेनिंग शेड्यूल रहनी है। तो इसलिए मैं आप सभी से बोलूँगा ट्वीट करें और ट्वीट में ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए बोलें। अगर ऑनलाइन ट्रेनिंग अगर वो कराते हैं, अगर नहीं पॉसिबल है तो आप ये ज़रूर बोलें कि जिस जिस बोर्ड की ट्रेनिंग कंप्लीट होती जा रही है, जैसे आपका अहमदाबाद का कंप्लीट हो चुका है, बड़ोदरा में खाली है ट्रेनिंग सेंटर, ऐसे ही उदयपुर का ट्रेनिंग सेंटर एक से डेढ़ महीने के अंदर खाली होना है। तो इसके लिए आप बोलें कि जैसे जैसे इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती जाती है हम लोगों को वहाँ भेजा जाए और वहाँ भेज के ट्रेनिंग हमारी विद इन ईयर सभी जो 2000 के करीब बच्चे हैं इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट कराई जाए। आप लोग प्रेशर बनाएंगे, आप लोग जाकर डिस्कस करेंगे, आप लोग जाके रिक्वेस्ट करेंगे जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल होता है या फिर फ़ोन के थ्रू जैसे भी आप कॉन्टैक्ट करें उनसे और अपना रिक्वेस्ट जारी रखें तो ज़रूर पॉजिटिव रिस्पांस आएगा और आप लोगों की ट्रेनिंग जल्दी से जल्दी पॉसिबल होगी। कानपुर के भरोसे बिल्कुल नहीं बैठना है, क्योंकि कानपुर में ये उम्मीद लगा के ना चलें कि एक हज़ार दो हज़ार बच्चों का एक ही बार में बुला के कंप्लीट करा देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होना है। साथ ही ये बोलना चाहूँगा कि जो पॉसिबिलिटी है पंद्रह जून से आप लोगों का लेटर dispatch होने की पॉसिबिलिटी है कि पंद्रह जून से आप लोगों का लेटर आ सकता है, लेकिन joining पंद्रह जुलाई के आसपास ही आप लोगों की स्टार्ट हो सकती है, वो भी एक दो बैच का ही होगा। इकतीस जुलाई तक रिफ्रेशर की ट्रेनिंग खत्म होने वाली है।
तो जो भी इंस्ट्रक्टर हैं वो फ्री होंगे तो हो सकता है इकतीस जुलाई के बाद बैचों की संख्या बढ़ जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बुला के ट्रेनिंग कंप्लीट कराई जाए। तो प्रोसेस ज़रूर स्टार्ट होगा, लेकिन कानपुर में फिर भी एक से डेढ़ साल लगेगा। तो आप लोग रिक्वेस्ट ज़रूर करें कि आप लोगों को कहीं और अदर जगह पर भेजा जाए और वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट कराई जाए, वही आप लोगों के लिए बेहतर रहेगा। और ट्विटर कैंपेन ज़रूर जारी रखें, waiting वाले students भी होप बनाए रखें। जैसे ही मेन की joining कंप्लीट होती है उसके बाद जो भी लोग नॉन टर्नअप होंगे या जेई वगैरह में शिफ्ट करेंगे उनकी जगह पर waiting ज़रूर क्लियर होगा, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और आप ये समझिए कि ऑलमोस्ट बहुत सारे लोगों की waiting ज़रूर क्लियर होने की पॉसिबिलिटी है। साथ ये है कि अगला जो वैकेंसी इतना जल्दी नहीं आना है, तो घबराना नहीं है, सभी एलपी और TECHNICIAN की waiting जल्दी से जल्दी क्लियर होगी। जेई में भी कुछ परसेंट हो सकता है, ज़्यादा नहीं होगा जेई का, क्योंकि जेई बहुत अच्छा ग्रेड होता है और वहाँ पे जल्दी लोग छोड़ के जाते नहीं हैं। लेकिन एलपी TECHNICIAN के चांसेस बहुत अच्छे हैं, अगले चार से पाँच साल कोई नई वैकेंसी नहीं आनी है। बहुत बहुत धन्यवाद।